Friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको इस तरीके से ये जो कपड़ा है, इस तरीके से हमारे पास है, इसका मैं बहुत ही यूज़फुल चीज़ बनाऊंगी, तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। तो इस तरीके के अक्सर हमारे पास कपड़े पड़े होते हैं जिन्हें हम ऐसे ही फेंक देते हैं। आज मैं इसी का आपको यूज़ बताऊंगी कि आप किस तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने कपड़े की इस तरीके से कट कर लिया है, इसे तीन भागों में इसकी लंबाई रख ली है। लंबाई आप इसकी घटा बढ़ा सकते हैं, सात रखी है मैंने, आठ नौ रख सकते हैं आप। इस तरीके से इसे हम बराबर कट कर लेंगे, बराबर बराबर। तो आज मैं इस कपड़े का आपको यूज़ बताऊंगी, तो वीडियो पर आप बने रहें। इसे हमने बराबर काट लिया है। इसके बाद हमें क्या करना है, देखिए इस तरीके से इसे रखेंगे और यहाँ पर उल्टी साइड से सिलाई कर लेंगे, इन्हें जोड़ लेंगे आपस में। इन दो को इस तरीके से जोड़ लेंगे और दूसरे वाले पीस को भी हम उल्टी तरफ से रख के जोड़ लेंगे। तो दोनों में मैं पक्की सिलाई कर लेती हूँ। तो मैंने इसे मशीन में पक्का कर लिया है। और ये कपड़ा मेरे सूट का था, सूट का बॉर्डर है ये, तो मैं इसका ही यूज़ कर रही हूँ। इसमें एक सिलाई हम ऊपर से भी लगा लेंगे इसमें। तो ये मैंने दोनों पीस रेडी कर लिए, देखिए इस तरीके से इन्हें मिला के। इसके बाद हम इसके लिए हमें एक चेन चाहिए। ये चेन भी मेरे पास घर पर ही पड़ी है, तो मैं इसी का यूज़ कर रही हूँ। इसमें मैंने जो भी चीज़ें लगाई है वो सारी मैं घर पर ही यूज़, घर पर ही थी, कोई भी चीज़ हम ख़रीद कर नहीं लाए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चेन लगाने से पहले हमें एक पीस हमने इसमें देखिए जो आटा बैग होता है उसमें से कट कर लिया है और इसे काट लिया है। ये आपके घर पर अक्सर हमारे पास रहती है, जिसे हम फेंक देते हैं। तो आटा बैग का मैंने इसमें यूज़ किया है। नीचे हमें उसे रखना है, ऊपर कपड़े को रखना है और इसके चारों तरफ सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के बाद ये देखिए एक्स्ट्रा जो कपड़ा है या प्लास्टिक है इसको जो है कट कर लेंगे। ये देखिए बराबर पीस हमने इसको सिल के तैयार कर लिया है। दोनों को हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे। इसके बाद हमें इस तरीके से चेन को उल्टी साइड रखना है और इसमें सिलाई करनी है।
इस तरीके से। अब हम इसको पलट लेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई और कर लेंगे ताकि इसमें फिनिशिंग आ जाए। इसी तरीके से हमें दूसरे कपड़े पर भी लगाना है। इसमें भी हम चेन इसी तरीके से लगाएँगे। तो दोनों में मैं लगा लूँगी। चेन लगाने के बाद देखिए इसे बराबर कर लेंगे। जो छोटा बड़ा है, इसमें मैंने रनर डाल दिया है इस तरीके से। अब हम इसे उल्टी तरफ़ से फोल्ड करेंगे। उल्टी तरफ़ हम इसे पलट लेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर बराबर बराबर निशान लगा लेंगे। अगर छोटा बड़ा है तो आप उसे बराबर कट कर लीजिए और बिल्कुल बराबर रख लीजिए। इसके बाद हम एक बाई एक इंच का निशान लगाएँगे, बॉक्स बनाएँगे यहाँ पे दोनों साइड पे। दोनों साइड हमने एक एक इंच पर निशान लगा लिया है और अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। ये इस तरीके से और दूसरे वाले पीस की भी कट कर लेंगे हम। तो दोनों को मैंने काट लिया है। यहाँ मैं निशान लगा लूँगी। सिलाई मेरे को इसी निशान में करनी है। सबसे पहले हम दोनों साइड सिलाई कर लेंगे और नीचे की साइड भी हम इसकी सिलाई कर लेंगे। यानी कि तीनों साइड में हम इसके पक्की मशीन से सिलाई कर लेंगे। मैंने इसके तीनों साइड सिलाई कर ली है। इसके बाद हम एक कपड़े को लेंगे और इसमें इसके धागे ना निकले, इसके लिए हम इसमें एक कपड़े को ऐड कर लेंगे, लगा लेंगे और इस पर भी पलट के इसमें सिलाई कर लेंगे ताकि इसके धागे ना निकले, क्योंकि जो मैंने इसमें कपड़ा लगाया है इसके धागे निकलते हैं तो इसीलिए मैंने देखिए इस तरीके से इसमें कपड़ा लगा लेंगे। तो ये तीनों साइड हमें लगा लेना है, इस साइड भी, दूसरी साइड और नीचे की साइड। तीनों साइड पर इसी तरीके से आप लगा लीजिए। तो मैंने तीनों साइड लगा लिया है। अब जहाँ पर मैंने कट किया था वहाँ पर इस तरीके से इसे पकड़ेंगे, देखिए इस तरीके से, और यहाँ पर भी हम सिलाई कर लेंगे। तो दोनों साइड हमें इसी तरीके से सिलाई कर लेनी है। इसके बाद हम यहाँ पर भी एक कपड़ा लगा लेंगे और इस पर भी सिलाई कर लेंगे।
एक्स्ट्रा धागे को काट लीजिए और देखिए ये मैं इसे मैं चेन से इसे खोलूँगी और ये हमारा सीधा कर लेंगे हम इसे और ये सुंदर सा हमारा पाउच बनकर तैयार है, जो मैंने घर पर ही बिल्कुल वेस्ट पड़े हुए सामान से बनाया है। तो आप भी इसी तरीके से बनाएं। इसे आप किसी तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं, पेंसिल वगैरह बच्चों के रखने के लिए या अपने लिए सामान रखने के लिए, मेकअप का सामान रखने के लिए, किसी भी तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये मल्टीपर्पज़ है। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।